हमारी कहानी का हीरो ही हमारी कहानी का विलन है बच्चा जैसे मैंने कहा हमारी कहानी का हीरो ही हमारी कहानी का विलन है पेडलर अकेला रहता है भटकता रहता है वेगाबॉंड है एक बंजारे की जिन्दगी दिखाता है घर नहीं है फैमिली नहीं है अपना जीवन जीने के लि चूहों को पकड़ने के जाले, red traps बेचता है, और कभी-कभी चोरियां भी करता है, पेटी-थिवरी भी करता है, यादे चोरियां भी करता है, ऐसे में एक दिल बटकता बटकता एक आदमी के धर चला जाता है, अच्छा हाँ, सवरी, एक इसकी फिलोसिफी है, वो भी आपको कि इसे जिंदगी में कभी कोछ अच्छा नहीं हुआ, तो उसकी भी एच्छा है कि दुनिया का भी अच्छा ना हो, इस वर्ल्ल शुट सफ़किए. यह बुरा अधा सोचता है, बुरा मांगता है… और इसमें क्या मांग रहा है और क्या सोचता है कि यह पूरी दुनिया है वो एक बहुत बड़ा रेट्ट्रैप है और यह जो हमारी जिन्विदी के सुख है पैसा दन दॉलर कामियाबी यह सारी चीजे वो लालचे हैं जो हमें फसाने के लिए आकर्शित करते हैं जैसे इसमें एक एक्जैंबल दिया गया है कि चूरे को फसाने के लिए डैट्ट्रैप में चीज रग दिया जाता है ऊसी चीज के लालच में वो चुआ अंधर आजाता है उसी तरह से उसी तरह से हम इंसानों को भी अलग-अलग जीवन के लालच होते हैं जो बसीड के ले आते हैं और हम भी फस जाते हैं, हम भी जीवन में दुखी रहते हैं, भी अलसो सफ़ादे हैं अब वहां से वो उस क्रॉफ्टर के घर एक रात के लिए रुखता है, बहुत अच्छा इंसान है, इस अजनभी को इस भुखे नंगे इंसान को, जिसके कपड़े फटे हुए हैं, जिसके पास धंके लुक्स नहीं है, उसको खाना कहलाता है, घर भे ठहराता है, सिगार बिला है, और उसके सामने अपनी जिंदगी की सारी सचाही खोल के रख देता है, एक जमाने में वो फार्मर था, फिर कैसे फार्मिंग से वो छूट दया, फिर वो दूद बेचने लगा, उसके पास गाय है, जो इतना अच्छा दूद दे देती है, कि बहरी बेचने में उसे आसा से आगी ही कहानी में आज आपको करवा रहा है, अब यहां पहे क्या हुआ, सुभा हुई, क्रॉफ्टर अपने राष्टे निकला, पैडलर अपने राष्टे निकला, बट हाफ एन आर लेटर, दूद अगें बफोर दूवर लेकिन हाडली अधा गंटा है बीता था, वो प तो वो क्या करता है वहाँ पहुंचता है घर के अंदर नहीं गुस रहा है घर के अंदर नहीं गुस रहा है खिरकी से ही वो पाउच बाहर निकाला उसमें से 30 क्रॉंच लिए अपनी जेब में डालें और यहां पर आता है लाइफ टैक कर्मिंग पॉंट जो इनसान सब को बुरा संगारा समझ रहा था और जो सोचता था कि पुरी दुनिया ही पूरी है इस यह सब गेंकों पसे हुए हैं इस बार यह खुद उस रेट्ट्राप में फश्ट गया जिस बार यह खुद आप निवाला बनने चोड़ी करने के बाद से मन में Āता है broadly ग्हे अगर शेहर की तरफ जाओंगा इसके मन में आता है कि अब अगर शेहर की तरफ जाओंगा तो पकड़े जाने का खत्रा है वो बंदा क्रोक्तर मुझे अगर देख लेगा तो सवाल करेगा, वे कहां जा रहे हो, क्यों जा रहे हो, उन सब से बचने के लिए एक आसान रास्ता ढूलता है, जो एक चंगल की तरफ चलना शुरू करता है, ज्यान से देखिए। युछ जान रास्ते लिए अगरी क्या पहले अगरी की देखिए। उसमे बचक्या वेश्टा किया, क्या रहे हो जाए, जाए रहे हो, पहले हो एक की प्रफ चलना रास्ते लिए। और उस रास्ते जंगल के रास्ते में पहले एक दो गंटे में उसे तकलीव नहीं है। Later in the day it became worse for it was a big and confusing forest which he had gotten in. Dupair को problem क्या हो गई ही कि वो अब जंगल में भटच गया, confused हो गया। He tried to be sure to walk in definite direction but the path twisted back and forth so strangely He walked and walked without coming to the end of the wood and finally realized that he had only been walking around in the same part of the place. All at once he recalled his thoughts about the world and the right track. Now his own turn had come. He had let himself to be fooled by a bait and had been caught. The whole forest with its trunks and branches, its thickets and fallen locks, locks मतलब लकणिं, गिरे होए पे, Closed in upon him like an impenetrable, impenetrable मतलब जिसे बेदा ना जा सकता, जैसे आप अगर एक दीवार के आरपार ना निकल पाते हैं, उसे इंपनेंटरेबल है। यह भी वैसा ही। इंपनेंटरेबल प्रिसेंबर प्रिसेंबर प्रिसेंबर, जैसे जाल में फस चुक्ता है, जहां से वो कभी भार नहीं आ पाए। पूरे जंगल के उपर अंदेरा चा चुक्ता है। इससे क्या हो गया, एक तो डर बढ़ गया, रात का वक मतलब जंगली जानवारों का डर, दूसरा उसके मन में ग्लूम, सैडनेस, डिस्पैर, होपलेस्नेस, उसके मन में दुख और निराशा घर करते। यहां तक अगर किसी को कोई डाउट हो तो चैट सेक्शन में पूख सकते हैं। डाउट ना हो तो यू कन रेज़ यूर हैंट। डाउट आया। पेटा, एक बच्चे की कंप्लेन है कि आउडियो में प्रॉब्लम है। प्लीज कनफर्म करिये ना आउडियो क्लियर है कि नहीं। ग्लूम का मतलब होता है दुख, इस्पैर का मतलब होता है निराशा। ना बालो मेर्ण का मतलब है। कॉमर्स शरण आपको कॉर्वे करूं बेडा पांच वह यहां पर थेड़ा मेर्कों काइश हुआ देखें डाउट्स देखें बेडा मुझे भी नहीं पता एक बच्चे की कंप्लेन आई कि साथ थोड़ा आवाज कट रही है यह जूम का प्रॉब्लम चली रहा है कल भी कुछ नेटों की इशूस थे क्या करें यह विचारा जूम भी घिस गया है चली आगे बढ़ते हैं तूम्य का मतलब बेहुष हो ना वैसे दूबना होता है साथरान माश्री कि लेकिन यह पे सेंक ड़न दावन उंध्रण बेहुष हो के नीचे नेचे माश्री वो इतना ठका हुआ था कि वो मरने के खरीबु था। Thinking that his last moment had come, उसे लग रहा था कि उसके जीवन का आखरी पल आ चुका है, but just as he led his head on the ground, he heard a sound, a hard, regular thumping. There was no doubt as to what that was. He raised himself, those are hammerscoats from the iron mill. अब क्या हुआ वेड़ा, almost इसकी हालत चल चल के खराब हो चुकी, शरीर में कोई stamina नहीं, body भी कमजोर, मौत के करीबु इतना ठका हुआ था कि समझो मर ही गया था। इतना ठका हुआ था कि समझो मर ही गया। और जैसे वो समीन पर लेट जाता है, यह सोचके कि यह मेरी जिल्दगी के आखरी पल है, उसे ठाक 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 की आवाज सुनाई नहीं है, और उसे रियलाइज होता है कि यह किसी लोहे की पैक्टरी की आवाज है, जहां पे लोहे को पिगलाया जा रहा है, जहां पे लोहे को shape दिया, लोहे भी पीपल नियरभा है, यह समांड अल स्टे.. समांडल मतले है, जहां गटा करने अगे बढ़े अगे बढ़े अगेबड़े so long ago a large plant with smelter rolling mill and forge इन शब्टों को याद रखियेगा smelter rolling mill and forge ये तीन लोहे के business के बहुत important terms है मेरा smelter rolling mill and forge सबसे पहले समझते हैं कि smelter क्या हो जाता है लोहे की फेक्टरी में जहां पर पिखले हुए लोहे को आकार दिया जाता है इसे smelter rolling mill वो जगा जहां पर उसके उपर रोल करके उसे ठंडा किया जाता है जहां पर उसके उपर रोल करके उसे ठंडा किया जाता है और forge लोहे के अरखाने को जहां पर लोहे को मार के पीट के शेप दिया जाता है तीम बिजनसे मैंने आपके सामने रखे स्मेल्टर rolling mill और forge आई रपीट स्मेल्टर rolling mill और forge स्मेल्टर कौन सी जगा है जैसे मैंने बताया वेड़ा वो जगा जहां पर लोहे को पिखला कर एक आकार के शेप में रखा जाता है लोह आप एकनाले की जगह को स्मेल्टर कहते हैं रोलिंग मिल वो जगह जहां पर उसको थंडा किया जाता है और forge वो भट्टी को पाँच करा है इसके आप मैंने पिखला कौन में हर जाता हैं हम पर बाड़ फ मेडर उसका कमी करा मिवurbATOR न की seed कि हमार जाता है जिसके चलते एक केनाल बन जगा है जिसके चलते एक केनाल बन जगां मिल्च Кई न आक लेक बन जगांता है which sifted down from the big charcoal cremes. अच्छा, बेटर के सीजन में क्या हो जाता? फैक्टरी से निकलने वाले कोईले का धुवा, वो मर जा जाता. और ये सब परिशरी क्रिये बताए. निकलने से ने सम्ता कर से कर तरकी encore जाता हैं. रौ आयन को पीगायन का जाता है, रौ आयन को पीगायन का लिए कई। which had been put into the fire and then one of them got up sorry to be ready to put up or put up on the anvil every now and then one of them got up to stir stir the glowing mass with a long iron bar returning in a few moments mass movements mass with a long iron bar in a few moments dripping with perspitation though as was the custom he wore nothing but a long shirt and a pair of wooden shoes long shoes long shirt or wooden shoes all the time there were many sounds to be heard in the factory the big billows billows the big blows ground and the burning coal crack the fire boy shoveled shoveled charcoal into the mow of the furnace with a great deal of clatter outside road the waterfall and the sharp north wind wiped the rain against whip the rain against the brick child roof it was probably on account of all the noise that the blacksmith did not notice that a man had opened the door and entered the furnace until he stood close to the furnace he was a bit limited to the furnace of the fire and the fire is the outlet of the fire furnace gave it a bit closed here today if a doubt has been a bit so you can see that in the chat कर दो पत्र सिस्टा कम घर खंग करना दो जब है तो पंग कर हो दो बुछ भाद कर दो कर दो प्रेंग बुछ गो लग पह हो अ हो हो हुँ आग झाल समय अ और बुछ बुछ दो हो दो चलिए कुछ डाउट्स है वो सॉल्ल करते हैं बिलकुल बेटा दे देंगे इसमें मुझे क्या दिखकत है I have no objection in giving you a complete view surely it was nothing unusual for poor vegabonds without any better shelter for the light to be attracted to the cause by the glow of light अक्सर क्या होता था जो लोग जंगल में भटक जाते थे जिनका घर नहीं जो जंगल में भटक जाते थे वो रात के वक्त आराम करने के लिए यहां आप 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 यह कोई नहीं बात नहीं थी this was not something unusual यह पहले भी हो चुका था यह पहले भी हो चुका था यह पहले भी हो चुका था में आप अच्छा यहां पर एक चीज देगी शुटी पेंट यह मैं समझा दू क्या थे शूट कहा जाता है जब राक सही सुना अपने राक हवा में घुल जाए और सांसों में मैसिज की जाए उसे सूट कहते है आए रेपीट जब राक याने घुफा हवा में घुल जाए और आप उसे सांसों में मैसुस कर सकें उसे सूट कहते है इसके चलते राग को अपने आपको सुकून देने के लिए अपने आपको आराम देने के लिए मेंख से बहतर पुछ नेंखा, ळनने इसके लिए में हैं okem इन चलते हैं, राहिए ने रेकले हैं अब हमारा screen sharing रुख गया अपने point पे आते हैं वापस अभी आ रहे हैं आवास बिड़ा can you hear me guys बिड़ा यहां तक की कहानी हमें पहुचाती है उस लोहे की मिल में जहां पे इनसान फसा हुआ रहा यहां से आगे की कहानी हम करेंगे next lecture में ओके आज zoom में थोड़ा problem चल रहा है बार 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 दो बार shutdown हुआ है ओके so from this point onwards we will continue in the next lecture अरियन आपके doubts मैं अभी थोड़ी दर में भेज रहा हूं मैंने already एक दो बच्चों के भेजे हैं आपके भी भेज रहा हूं बेटा just abhi बेज रहा में आपके रहा हूं प्रवाइट नेच्ट लच्चुर बेटा बेटा फूब्स लच्चें चिक है च्छेंगे we are closing the lecture early today बिकाज नेटवर्क का गोड़ा प्रॉब्लम चल रहा है मिलते नेक्स लेक्च्चर में भी ना